नमस्कार, BA प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों, ये क्लास में आपका स्वागत है। आज हम वो हितोपदेश का ही अध्ययन कर रहे हैं, मित्रलाभ प्रकरण हम पढ़ रहे हैं। तो देखिए बच्चों, अभी तक हम पढ़ रहे थे कि सभी कबूतर अपने कपोत राज चित्रग्रीव की ना मान करके लोभ के कारण चावल वाले जाल पर बैठ जाते हैं, यानी कि चावलों को खाने के लिए जाल पर बैठ जाते हैं। तो अब आगे जब वो जाल में फंस जाते हैं तो कबूतर क्या सोचते हैं उसके बारे में आगे प्रसंग चल रहा है अपना। तो देखिए, लोभात् क्रोधे प्रभवति, लोभात् कामः प्रज्ञायते, लोभात् मोहश्च नाशश्च लोभ पापम्य कारणम। ठीक है, तो दे लोभ पापस्य कारणम, ये पापस्य है, लोभ पापस्य कारणम। तो देखिए यहाँ कह रहे हैं कि लोभात लोभ से, क्रोधे प्रभवति क्रोध होता है, कि लोभ से ही क्रोध उत्पन्न होता है। लोभात काम है प्रज्ञायते, और लोभ से ही काम है काम वासना प्रज्ञायते उत्पन्न होती है। लोभात मोहश्च नाशश्च, लोभात और लोभ से ही मोहश्च यानी कि मोह होता है, नाशश्च और उसी से नाश भी हो जाता है। लोभ पापस्य कारणम, क्योंकि लोभ ही सभी पापों का कारण है। यानी कि जब सब कबूतर जाल में फंस जाते हैं तो सोचते हैं कि लोभात क्रोध है प्रभवती, लोभ से ही यानी कि लोभ से लोभनीय वस्तुओं को प्रतिरोध करने वाले पर क्रोध होता है, यानी कि लोभ से ही हमें क्रोध होता है। लोभात कामे प्रज्ञायते, और लोभ से ही स्त्रियों के फंदे में फंस जाने से काम वासना पैदा होती है। लोभात मोहश्च नाशश्च, और लोभ से ही पापाचरण करने वाले को सत्य असत्य का विचार नहीं सूझते, यानी कि वो मोह में फंस जाता है। नाशश्च, और उसी से कभी उसे प्राण हानि भी हो जाती है। लोभ पापस्य कारणम, क्योंकि लोभ ही सभी पापों का कारण है। आगे, असंभवम हेम मृगस्य जन्म तथापि रामो लुलुभे मृगाय प्राय समापन्न विपत्ति काले धियो अपि पुंसां मलिना भवन्ति। तो देखिए यहाँ कह रहे हैं कि हेम मृगस्य जन्म, हेम मृगस्य जन्म असंभवम, कि स्वर्ण का हरिण हो ही नहीं सकता। हेम मृगस्य, हेम यानी कि सोने, मृगस्य यानी मृग का जन्म जन्म असंभवम संभव नहीं है, कि सोने के मृग का जन्म संभव नहीं है। तथापि फिर भी रामो लुलुभे मृगाय, फिर भी रामो रामचंद्र भगवान मृगाय स्वर्ण मृग के लिए लुलुभे लोभ लुप्त हो गए, यानी स्वर्ण मृग के लिए लोभ करने लगे या सोने के मृग को पाने के लिए लुब्ध हो गए।
कह रहे इस दृष्टांत से निश्चय होता है, क्या होता है कि विपत्ति काले समापन्न विपत्ति काले प्राय कि प्राय विपत्ति के समय आने में, कि विपत्ति का समय आने पर धियो अपि बड़े पुरुषों की बुद्धि भी, धियो अपि पुंसाम, धियो अपि पुंसाम यानी कि पुरुषों की धियो अपि बुद्धि भी मलिना भवंती मलिन हो जाती है। यानी कि फिर कबूतरों की बुद्धि के लिए तो कहना ही क्या है, जब भगवान राम ही सोने के मृग के लिए फंस गए, कहने का तात्पर्य ये है। तो दोबारा सुन लीजिए, यहाँ कबूतर सोच रहे हैं कि हेम मृगस्य जन्म असंभवम, कि सोने के मृग का जन्म असंभवम असंभव है। तथापि फिर भी रामो रामचंद्र भगवान मृगाय लुलुभे सोने के मृग पर लुलुभे लुब्ध हो गए। प्राय प्राय समापन्न विपत्ति काले कि विपत्ति का समय आने पर पुंसाम धियो अपि पुरुषों की बुद्धि भी मलिना भवंती मलिन हो जाती है। तो फिर हम तो प्राणी मात्र कबूतरों की बुद्धि के लिए तो कहना ही क्या है। आगे अनंतरे ते सर्वे जाल निबद्धा बभूवुः ततो यस्य वचनात् तत्र तत्र अवलंबिता अस्ति सर्वे तिरस्कुरन् तिरस्कुर्वन्ति स्म। कि अनंतरे इसके पश्चात, अनंतरे कि बैठने के बाद, अनंतरे इसके पश्चात ते सर्वे वे सभी कबूतर जाल निबद्धा बभूवु जाल में फंस गए यानी कि जाल में बंध गए। ततो तब यस्य कथनात् जिस कबूतर के कहने से तत्र अवलंबिता अस्ति सब कबूतर उस आ, उस जाल पर उतरे थे, सर्वे वे सभी तिरस्कुर्वन्ति इसमें उस कबूतर का तिरस्कार करने लगे, क्योंकि एक अन्य कबूतर था जिसने चित्रग्रीव की बात को नहीं मान करके वो हाँ नहीं मान करके कहा कि ऐसे हम सभी बड़े बड़े बुजुर्गों की सारी बात मानने लग जाएँगे तो हम भूखे रह जाएँगे। तो उसकी बात को मान करके सभी कबूतर जाल पर बैठ गए। जब वो जाल में फंस गए तो उस जिस कबूतर के कहने से वो उस भूतल पर उतरे थे अवलंबिता अस्ति और उस जाल पर बैठ गए थे, वो वे सभी कबूतर उस कबूतर का तिरस्कार करने लगे। आगे हम्म, आगे न गणस्य अग्रतो गच्छेत् सिद्धे कार्ये सम समय फलम समं फलम यदि कार्ये विपत्तिः स्यात् मुखरं तत्र हन्यते। तो देखिए सभी कबूतर कैसे तिरस्कार करते हैं, कहते हैं कि गणस्य अग्रतः न गच्छेत्, गणस्य यानी कि समुदाय का अग्रत न गच्छेत् कि समुदाय का नेता नहीं होना चाहिए, कि किसी भी कार्य में समुदाय का नेता नहीं होना चाहिए। गणस्य अग्रतो न गच्छेत् यानी कि किसी भी कार्य में गणस्य यानी समुदाय का अग्रतो नेता न गच्छेत् नहीं बनना चाहिए, क्योंकि कार्य सिद्धे फलम समग्रम भवति, क्योंकि कार्य सिद्धे कार्य की सिद्धि होने पर फलम समम यानी कि समग्रम भवति, कार्य की सिद्धि होने पर सब समान फलगामी बन जाते हैं। ठीक है, कार्य की सिद्धि होने पर फलम समम सभी समान फलगामी बन जाते हैं। फिर आगे कहते हैं यदि कार्य विपत्ति स्यात्, और यदि कार्य की सिद्धि नहीं होती है यानी कार्य में विपत्ति आ जाती है, तत्र वहाँ सभी मुखरम हन्यते, नेता को यानी मुखरम बोलने वाले को ही हन्यते तिरस्कार का पात्र बना देते हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि हर जगह समुदाय का नेता नहीं बनना चाहिए, क्योंकि यदि कार्य की सिद्धि हो जाती है तो सभी कहते हैं कि हमारा हम हमने ये काम किया था, हमने ये काम किया था, इसलिए का, कार्य के कार्य की सिद्धि के द्वारा हमें फल की प्राप्ति हुई। यदि कार्य की सिद्धि नहीं होती है, कार्य विपत्ति, यदि किसी कार्य में विपत्ति हो जाती है तो नेता को ही अपयस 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 तथा तिरस्कार का पात्र सब बना लेते हैं। तो देखते हैं कहिए वो वो तो सोचता है कि न गणस्य अग्रतो गच्छेत्, कि कभी भी समुदाय के आगे नहीं चलना चाहिए। ठीक है, न गणस्य अग्रतो गच्छेत्, ये कभी भी गणस्य समुदाय के अग्रतो आगे न गच्छेत्, नहीं चलना चाहिए, क्योंकि सिद्धे कार्य, कार्य की सिद्धि होने पर समम फलम, सभी समान फलगामी हो जाते हैं। यदि कार्य विपत्ति स्यात्, यदि कार्य में विपत्ति आ जाए तो मुखरम तत्र हन्यते, तो वहाँ बोलने वाले की अर्थात नेता को ही हन्यते मारा जाता है, यानी वहाँ नेता ही मारा जाता है। अब आगे, तस्य तिरस्कारं श्रुत्वा चित्रग्रीव उवाच। तस्य चित्र, तस्य तिरस्कारं कि उस प्रवर्तक कबूतर के तिरस्कारम, तिरस्कार को सुनकर के चित्रग्रीव उवाच, कपोत राज चित्रग्रीव बोला, न अयम अस्य दोष है, कि यहाँ इसका दोष नहीं है। यतः क्योंकि, क्यों नहीं है दोष? आपदाम आपतंती नाम हितो अपि आयाति हेतुताम मातृअंका मातृजंगा ही वत्सस्य स्तंभी भवति बंधने। देखिए कह रहे हैं कि हितो अपि, हितो अपि कि सदा हित करने वाले की, हित करने वाले जन भी आपतंती नाम आपदाम, अवश्य आने वाली, आपतंती नाम अवश्य आने वाली आपदा हेतुताम आयाति, आने वाली आपदा विपत्तियों में हेतुताम निमित्त भूत आयाति हो जाते हैं। कि सदा हित करने वाले जन भी अवश्य आने वाली विपत्तियों में क्या हो जाते हैं, हेतुताम निमित्त भूत आयाति बन जाते हैं, निमित्त भूत होकर आ जाते हैं। क्योंकि ही मातृजंघा, क्योंकि गौ की जांग, ही मातृजंघा क्योंकि गौ की जांग वत्सस्य बंधने, वत्सस्य बछड़े के बंधन का स्तंभी, स्तंभ रूप भी होती है, क्योंकि बच मातृजंघा क्योंकि माँ की जांग वत्सस्य बछड़े का स्तंभी भवती, स्तंभीभूत भी होती है बंधने यानी कि बंधन करने में, इसलिए यह कबूतर निर्दोष है। दोबारा सुन लीजिए इसको एक बार। यहाँ चित्रग्रीव कहता है सभी कबूतरों से कि हितो अपि, हित चाहने वाला व्यक्ति भी, आपतंती नाम आपदाम, आपतंती नाम यानी कि अवश्य आने वाली, आपदाम आपत्तियों में हेतुताम आयाति निमित्त भूत होकर के आ जाता है। ही क्योंकि मातृजंघा अपि, क्योंकि मातृजंघा की गाय की जांग कभी दोहन के समय वत्सस्य बछड़े का बंधने स्तंभी भवती, बंधन स्तंभ रूप भी होती है। यानी कि गाय की जांग कभी दोहन के समय बछड़े के लिए बंधन रूपी स्तंभ हो जाती है, यानी कि उसको उससे परेशानी भी कभी-कभी हो जाती है। अब आगे अन्यच्च और भी, से बंधुर्यो विपन्ना नाम आपद उद्धरण क्षमम नैतु भीत परित्राण वस्तु पालम नैतु भीत परित्राण वस्तु पालंब पंडित है। तो देखिए यहाँ कहते हैं कि ये यो जो विपन्ना नाम, विपन्ना नाम विपत्तियों से आपद उद्धरण क्षमे आपद उद्धरणम क्षमम भवति, यानी कि जो पुरुष विपत्तियों से बचाता है, यह विपन्ना नाम जो विपत्ति में पड़े हुए की आपत उद्धरण क्षमे उसको विपत्तियों से उबारने वाला होता है, से बंधु वही बंधु है। दोबारा सुन लीजिए, यो जो विपन्ना नाम आपत्ति में पड़े हुए लोगों की आपत उद्धरण क्षमम आपत्ति का उद्धार करने में समर्थ है, से बंधु वही बंधु है। आगे भीत परित्राण, भीत परित्राण विपत्तियों के आने पर रक्षा न करके, भीत परित्राण न विपत्तियों के आने पर रक्षा न करके वस्तुपालंब पंडित तू न केवल तिरस्कार करने में जो पुरुष कुशल है, उपालंब पंडित है जो केवल तिरस्कार करने में जो कुशल है, न तो वह बंधु नहीं है। देखिए दोबारा सुन लीजिए एक बार इसको। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि भीत परित्राण भीत परित्राण यानी कि विपत्तियों से रक्षा करने में न न करके, विपत्तियों से रक्षा न करके जो केवल उपालंब पंडित है, जो केवल उन व्यक्तियों का तिरस्कार करने में पंडित यानी कि कुशल होते, उपालंब यानी तिरस्कार करने में, न तो वह भाई नहीं है। दोबारा सुन लीजिए एक बार इसको पूरे को, जब आपको समझ में आ जाएगा कि यो जो विपन्ना नाम विपत्तियों में पड़े हुए लोगों की आपद उद्धरणम क्षमम, आपत्तियों से उबार उबारने में कुशल है, सह बंधु वही भाई है। न तो वह भाई नहीं है जो भीत परित्राण वस्तु, जो कि विपत्तियों के आने पर रक्षा न करके उपालंब पंडित है, केवल तिरस्कार करने में कुशल होते हैं, न तो वह भाई नहीं है। अब आगे, विपत काले विस्मय एव का पुरुष लक्षणम तद अत्र धैर्यम अवलंब्य प्रतिकारश्चिंत्यता। यतः क्योंकि कह रहे हैं कि विपत काले विपत्ति के समय विस्मय एव व्याकुल होना ही का पुरुष लक्षणम कायर पुरुष का लक्षण है कि विपत काले विपत्ति के समय विस्मय एव व्याकुल होना ही का पुरुष लक्षणम कायर पुरुष का लक्षण है। तदत्र इसलिए धैर्य अवलंब्य धैर्य का सहारा लेकर या धैर्य रखकर प्रतिकार चिंत्यता, प्रतिकार इसका उपाय सोचने का सोचिए, प्रतिकार यानी कि उपाय, चिंत्यताम सोचिए, क्योंकि यतः क्योंकि। अब आगे, विपत्ति धैर्यम अथ अभ्युदय क्षमा सदसी वाक्पटुता युधि विक्रम है यशसि च अभिरुचि व्यसनम श्रुति प्रकृति सिद्धम इदम ही महात्माना। तो कह रहे हैं कि विपदी धैर्य, विपत्ति में धैर्य, धीरता रखना। अथ अभ्युदय क्षमा, अभ्युदय यानी कि उन्नति होने पर यानी समर्थ होने पर क्षमा, क्षमा रखना। सदसी वाक्पटुता, सदसी यानी कि सभा में वाक्पटुता बोलने की चतुरता रखना। युधि विक्रमे युद्ध में सूरवीर होना। यशसी च अभिरुचि और यशसी यानी कि कीर्ति में अभिरुचि रुचि रखना। व्यसनम श्रुति, श्रुति यानी कि शास्त्रों से व्यसनम प्रेम होना। प्रकृति सिद्धम इदम ही कि यह सब महात्मा नाम महान पुरुषों में प्रकृति सिद्धम स्वाभाविक रूप से सिद्ध होते हैं कि ये जितने भी गुण हैं वो महान पुरुषों में स्वाभाविक रूप से सिद्ध होते हैं। दोबारा सुन लीजिए, यहाँ कवि कह रहे हैं कि विपदी चित्रग्रीव नामक कपोतराज के माध्यम से कि विपदी धैर्य विपत्ति में धैर्य रखना, अथ अभ्युदय क्षमा समर्थ होने पर क्षमा रखना, सदसी वाकपटुता सभा में वाक्य की चतुर वाक का चतुर होना, युधि युधि विक्रम है युद्ध में विक्रम दिखाना, यशसी च अभिरुचि और यशसी यश में रुचि रखना, व्यसनम श्रुति श्रुति यानी कि वेद शास्त्रों में शास्त्रों में व्यसनम क्या कहते हैं, प्रेम कर रखना, इदम ही यह सभी महात्मा नाम महान पुरुषों में प्रकृति सिद्धम स्वाभाविक रूप से सिद्ध होते हैं। आगे चित्रग्रीव कपोतराज कहता है, संपदि यस्य न हर्षो विपदि विषादो रणे च भीरुत्वं तम भुवनत्रय तिलकम जनयति जननी सुतम विरलम। देखिए यहाँ चित्रग्रीव चित्रग्रीव कहता है कि संपत्ति संपत्ति का लाभ होने पर यानी कि अथ संपत्ति होने पर यस्य जिसको हर्षो ने हर्ष नहीं होता है, विपदि और विपत्ति आने पर विषादों ने कोई शोक नहीं होता है, रणे चे भीरुत्वम न न भवती और युद्ध के मौके पर भीरुत्वम जिसको भय नहीं होता है, तम वह भुवन त्रिय तिलक सुत कि ऐसे गुणों से युक्त त्रिलोक पूज्य पुत्र की, त्रिलोक त्रिलोक पूज्य पुत्र की पुत्र को विरलम जननी जन जनयति कि कोई माता ही विरलम जननी कि कोई माता ही जनयति जन्म देती है। कहते जिसको संपत्ति प्राप्त होने पर ना तो हर्ष होता है, विपत्ति आने पर ना विषाद होता है और रणभूमि पर जाने पर कोई भय नहीं होता, ऐसे उस तीनों लोकों के तिलक रूप पुत्र को विरलम मतलब ऐसे विरल पुत्र को कोई जननी जनयति कोई माता ही जन्म देती है। तो दोबारा सुन लीजिए, यहाँ कवि कह रहे हैं कि संपत्ति संपत्ति का लाभ होने पर यस्य ने हर्षो जिसको हर्ष नहीं होता है, विपदि और विपत्ति में विषादो कोई विषाद नहीं होता है, रणे चे भीरुत्वम और रणे युद्ध के मौके युद्ध का मौका आने पर भीरुत्वम जिसको भय नहीं होता है, तम भुवन त्रिय भुवन त्रिय तिलकम सुतम विरलम कि उस तीनों लोकों के पूज्य तिलक रूप विरलम सुतम विरले पुत्र को जननी जनयति कोई माता ही जन्म देती है।
आज के लिए इतना ही, बाकी हम कल नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।